Hello friends, welcome to Radiant Competition Classes. आज हम लोग साइंस के तहत chemistry में chemistry के 50 महत्वपूर्ण सवाल को यहाँ पर देखने वाले हैं और ये परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला नंबर का सवाल है, स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करने वाला एंजाइम कौन सा है? स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करने वाला एंजाइम कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा invertase enzyme. Invertase enzyme starch को माल्टोज में बदल देता है। ठीक है, दूसरा नंबर का सवाल देखिएगा, डायनामाइट में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा नाइट्रोग्लिसरीन। यानी डायनामाइट, डायनामाइट में विस्फोटक के मतलब विस्फोटक के लिए नाइट्रोग्लिसरीन का प्रयोग किया जाता है और डायनामाइट का आविष्कार अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल ने किया था। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा तीसरा नंबर का सवाल। तीसरा नंबर का सवाल है कि सिरके में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा एसिटिक एसिड, यानी सिरके में एसिटिक एसिड पाया जाता है। उसके बाद चौथा नंबर का सवाल देखिए कि खाद्य पदार्थों के संरक्षण में क्या प्रयोग किया जाता है, यानी खाद्य पदार्थों के संरक्षण के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा सोडियम बेंजोएट या बेंजोइक अम्ल। ठीक है, नेक्स्ट पांचवा नंबर का सवाल देखिए, रबर के संश्लेषण में किसका प्रयोग किया जाता है? तो रबर के संश्लेषण में आइसोप्रीन का प्रयोग किया जाता है। पूछा जाता है रबर किसका बहुलक है? आंसर होगा रबर आइसोप्रीन का बहुलक है। ठीक है, छठा नंबर का सवाल देखिएगा, पॉलीथीन किससे प्राप्त होता है? तो इसका सही आंसर होगा एथिलीन के बहुलीकरण से पॉलीथीन प्राप्त होता है। तो एथिलीन के बहुलीकरण से क्या प्राप्त होता है? पॉलीथीन। सातवां नंबर का सवाल देखिएगा, क्लोरोएथिलीन के बहुलीकरण से क्या प्राप्त होता है? तो क्लोरोएथिलीन के बहुलीकरण से पॉलीविनाइल क्लोराइड या पीवीसी प्राप्त होता है। पॉलीविनाइल क्लोराइड पीवीसी। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा आठ नंबर का सवाल, किसी ठोस पदार्थ के बिना द्रव में बदले सीधे वाष्प अवस्था में परिवर्तित होने को क्या कहा जाता है या क्या कहते हैं? इसका सही आंसर होगा ऊर्ध्वपातन, यानी कि जैसे कपूर सीधे क्या होता है, वाष्प में बदल जाता है। ठीक है, यह द्रव में परिणत नहीं होता है और इस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, ऊर्ध्वपातन कहते हैं। ठीक है, नौ नंबर का सवाल देखिएगा। नौ नंबर का सवाल है, किसी द्रव का क्वथनांक वह निश्चित ताप है जिस पर उसका वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब से बराबर होता है। तो इसका सही आंसर क्या हो गया? वायुमंडलीय दाब से बराबर होता है। ठीक है, उसके बाद दस नंबर का सवाल, मार्स गैस किसे कहा जाता है? इसका सही आंसर होगा मीथेन, यानी मीथेन को मार्स गैस भी कहा जाता है। इसका इसका सूत्र होता है सी एच फोर और ये दलदली स्थानों में पाई जाने वाली गैसें हैं। ठीक है, ग्यारह नंबर में देखिएगा, आग बुझाने में काम आने वाली गैस कौन सी है? तो इसका सही आंसर होगा कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कार्बन डाइऑक्साइड गैस का प्रयोग आग बुझाने में किया जाता है। ठीक है, बारह नंबर का सवाल देखिएगा, गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाई जाती है? तो इसका सही आंसर होगा मीथेन, यानी गोबर गैस में कौन सी गैस पाई जाती है? मीथेन गैस पाई जाती है। ठीक है, तेरह नंबर का सवाल देखिएगा, सोने के आभूषण बनाते समय उसमें क्या मिलाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा तांबा। सोने के आभूषण बनाते समय क्या मिलाया जाता है? तो उसमें तांबा मिलाया जाता है। ठीक है, हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक होते हैं? चौदह नंबर का सवाल है, हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं। ठीक है, पंद्रह नंबर का सवाल, नायलॉन बनाने में प्रयुक्त कच्चा पदार्थ कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा एडिपिक अम्ल। नायलॉन बनाने में प्रयुक्त कच्चा पदार्थ कौन सा है? तो एडिपिक अम्ल है, एडिपिक एसिड है। ठीक है, सोलह नंबर का सवाल देखिएगा, शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? तो इसका सही आंसर है सात। शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? सात होता है। ठीक है, उसके बाद सत्रह नंबर का सवाल देखिए, साधारण नमक होता है। तो साधारण नमक क्या होता है? तो सोडियम क्लोराइड होता है, यानी साधारण नमक को हम लोग क्या कहते हैं? सोडियम क्लोराइड। इसका इसका फॉर्मूला होता है N A C L. N A C L को हम लोग क्या कहते हैं? साधारण नमक, खाने वाला नमक कहते हैं। ठीक है, अट्ठारह नंबर में देखिएगा, मोमबत्ती का जलना कैसा परिवर्तन है? तो इसका सही आंसर होगा रासायनिक परिवर्तन। मोमबत्ती का जलना रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। रासायनिक परिवर्तन क्या होता है कि यदि वह अपनी मूल अवस्था से अन्य अवस्था या विकृत अवस्था को प्राप्त कर लेती है तो पुनः वह विकृत अवस्था से मूल अवस्था में रिटर्न नहीं आती है, उसमें वापस नहीं आती है। तो ऐसी प्रक्रिया को, ऐसे परिवर्तन को ही हम लोग रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। लेकिन क्या होता है, भौतिक परिवर्तन जो मूल अवस्था से दूसरे रूप में बदल जाता है, पुनः दूसरे रूप से अपनी मूल अवस्था में वापस आ जाता है, तो ऐसे परिवर्तन को भौतिक परिवर्तन कहते हैं। तो मोमबत्ती जब जल जाता है तो पुनः मोमबत्ती नहीं बन सकता, इसलिए इसको हम लोग रासायनिक परिवर्तन कहते हैं, ठीक है, साधारण तौर पर। 19 नंबर का सवाल में देखिएगा, लोहे में जंग लगने पर उसका भार क्या होगा? तो आंसर होगा बढ़ जाता है, यानी लोहे में जंग लगने पर उसका भार बढ़ जाता है, ठीक है। 20 नंबर का सवाल देखिएगा, बॉक्साइट किसका अयस्क है? इसका सही आंसर है एल्यूमिनियम का, यानी बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है। 21 नंबर का सवाल देखिएगा, हीरा कार्बन का क्या होता है? तो सही आंसर है हीरा कार्बन का अपरूप होता है, हीरा कार्बन का अपरूप होता है, ठीक है। 22 नंबर का सवाल देखिएगा, पिच ब्लेंडी किसका अयस्क है? सही आंसर होगा इसका रेडियम का, और पिच ब्लेंड यूरेनियम का, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा 23 नंबर, भारी जल का अनुभार कितना होता है? इसका सही आंसर होगा 20। भारी जल का सूत्र क्या होता है? डी टू ओ होता है। भारी जल का सूत्र क्या होता है? डी टू ओ होता है। और भारी जल का खोज यूरे ने किया था, ठीक है। उसके बाद 24 नंबर का सवाल देखिएगा, 24 नंबर कहता है आधुनिक आवर्त सारणी किस पर आधारित है? तो आधुनिक आवर्त सारणी जो कि मोस्ले के द्वारा दिया गया था, ये परमाणु क्रमांक पर आधारित है, जबकि इसके पहले मेंडलीफ का आवर्त सारणी था, वो परमाणु द्रव्यमान पर आधारित था, ठीक है। उसके बाद 25 नंबर में देखिएगा, ड्यूटेरियम में क्या होता है? तो ड्यूटेरियम में एक न्यूट्रॉन तथा एक प्रोटॉन होता है। और ये भी बात जान लीजिए कि न्यूक्लियस में क्या पाया जाता है, न्यूक्लियस में भी प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन होता है और इलेक्ट्रॉन चारों तरफ चक्कर लगाता है, ठीक है। उसके बाद जैसे देखिए, इससे बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जाता है कि इलेक्ट्रॉन का खोज किसने किया? इलेक्ट्रॉन का खोज जे जे थॉम्सन ने किया। न्यूट्रॉन का खोज किसने किया? तो जेम्स चैडविक ने किया। और प्रोटॉन का खोज रदरफोर्ड या गोल्डस्टीन, ठीक है, रदरफोर्ड या गोल्डस्टीन ने किया था, ठीक है। अगर रदरफोर्ड नहीं ऑप्शन रहेगा तो गोल्डस्टीन रहेगा, तो आप उसको मार सकते हैं। अगर गोल्डस्टीन नहीं रहेगा तो रदरफोर्ड को मार सकते हैं, दोनों रहेगा तो दोनों को मार सकते हैं, ठीक है। तीसरा और चौथा नंबर जरूर ऐसा ऑप्शन रहेगा कि आप ए और बी दोनों, ठीक है। 26 नंबर का देखिए सवाल, वेल्डिंग में मुख्य रूप से किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो वेल्डिंग में मुख्य रूप से एसिटिलीन और ऑक्सीजन गैस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। 27 नंबर का सवाल देखिएगा, डीडीटी का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? इसका सही आंसर होगा कीटाणुनाशक के रूप में, यानी डीडीटी का प्रयोग कीटाणुनाशक के रूप में किया जाता है। और डीडीटी का खोज पाल मुलर ने किया था। डीडीटी का खोज किसने किया? पाल मुलर ने किया था। 28 नंबर देखिएगा, सिनेबार किसका अयस्क है? सही आंसर होगा पारा का, यानी सिनेबार किसका अयस्क है? पारा का अयस्क है।
और पारा यदि पानी में घुल जाता है तो कौन सा रोग होता है? मीनी माता रोग होता है, जो बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है कि मीनी माता रोग कैसे होता है। यदि जल में पारा घुल जाता है तो उसके वजह से जो बीमारी होती है, उसके वजह से कौन सा बीमारी होती है? मीनी माता बीमारी होती है, ठीक है। उनतीस नंबर का सवाल देखिएगा, आतिशबाजी में हरा रंग किसके कारण होता है? तो सही आंसर होगा बेरियम के कारण होता है। हरा आतिशबाजी में हरा रंग बेरियम के कारण होता है। और आतिशबाजी में लाल रंग किसके कारण होता है? स्ट्रॉन्शियम के कारण होता है। आतिशबाजी में लाल रंग स्ट्रॉन्शियम के कारण और हरा रंग बेरियम के कारण होता है, ठीक है। तीस नंबर, कार्नलाइट किसका अयस्क है? इसका सही आंसर होगा मैग्नीशियम, यानी मैग्नीशियम का मैग्नीशियम का अयस्क है क्या? कार्नलाइट, ठीक है। इकतीस नंबर का सवाल देखिएगा, हंसाने वाली गैस कौन सा है? तो nitrous oxide N two O, इसका सूत्र क्या होता है? एन टू ओ को हंसाने वाली गैस कहते हैं। और ये भी बात जान लीजिए, इसकी खोज यानी नाइट्रस ऑक्साइड की खोज प्रिस्टली ने किया था, ठीक है। और वहीं पर आपको पूछा जाए कि रुलाने वाली गैस है ना किसको कहा जाता है, तो इसका सही आंसर होगा क्लोरो एसिटोफिनोन। क्लोरो एसिटोफिनोन को अश्रु गैस के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा बत्तीस नंबर में सोडियम धातु बुनसेन ज्वाला के साथ सुनहरा पीला रंग देता है, क्योंकि इसका आंसर क्या होगा? इसका आयनन विभव न्यून होता है, क्योंकि इसका आयनन विभव न्यून होता है। तैंतीस नंबर का सवाल देखिएगा, फोटोग्राफी में प्रयोग किए जाने वाले हाइपोबिलियन का रासायनिक नाम क्या होता है? यानी हाइपोबिलियन का रासायनिक नाम सही क्या है इसका सही उत्तर? इसका सही उत्तर है सोडियम थायोसल्फेट। इसका सही उत्तर क्या है? Sodium thiosulphate. उसके बाद चौंतीस नंबर में देखिएगा, कपूर को किस विधि से शुद्ध किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ऊर्ध्वपातन, यानी कपूर को जिस विधि से शुद्ध किया जाता है उस विधि को ऊर्ध्वपातन कहते हैं, ठीक है। पैंतीस नंबर को देखिएगा, सोडियम को रखा जाता है, कहाँ रखा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा मिट्टी के तेल में। सोडियम को मिट्टी के तेल में रखा जाता है। और सोडियम ही एक ऐसा धातु है जिसको चाकू से काटा जा सकता है। और सोडियम का एटॉमिक नंबर ग्यारह होता है। सोडियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है? ग्यारह होता है। और सोडियम का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? नेट्रियम होता है। इसलिए इसका सिंबल नेट्रियम से एन ए लिया गया है, ठीक है। उसके बाद छत्तीस नंबर में देखिएगा, लेस अग्नि परीक्षण द्वारा किस तत्व की पहचान की जाती है? तो लेस अग्नि परीक्षण द्वारा सल्फर, नाइट्रोजन और क्लोरीन की पहचान की जाती है। सैंतीस नंबर में देखिएगा, एनीमिया किस तत्व की कमी से होता है? तो सही आंसर है लोहे की कमी से। एनीमिया किस तत्व की कमी से होता है? लोहे की कमी से होता है। अड़तीस नंबर में देखिएगा, लोहा प्रचुर मात्रा में किसमें पाया जाता है? लोहा प्रचुर मात्रा में किसने पाया जाता है? नहीं, किसमें पाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा हरी सब्जियों में, ठीक है। लोहा प्रचुर मात्रा में हरी सब्जियों में पाया जाता है। उनतालीस नंबर में देखिएगा, अमलगम है। अमलगम क्या है? सही आंसर होगा एक मिश्र धातु जिसमें पारा होता है। एक मिश्र धातु जिसमें पारा होता है उसे क्या कहता है, क्या कहा जाता है? अमलगम कहा जाता है। चालीस नंबर का सवाल देखिए, कौन सी धातु है जो सदैव मुक्त अवस्था में पाई जाती है? यानी हमेशा मुक्त अवस्था में पाई जाने वाली गैस का क्या नाम है? एक धातु का क्या नाम है? सोना। इकतालीस नंबर, वायुयान के टायरों में भरने के, भरने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो सही आंसर होगा हीलियम गैस का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद बयालीस नंबर, पुराने तैल चित्रों के रंगों को फिर से उभारने के काम में आता है हाइड्रोजन परऑक्साइड। पुराने तैल चित्रों के रंगों को फिर से उभारने के काम में आता है हाइड्रोजन परऑक्साइड, ठीक है। तैंतालीस नंबर में देखिएगा, सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों पर किरणों पर होती है, यानी कि सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को सोख लेती है कौन? ओजोन। यानी ओजोन जिसको ओ थ्री के नाम से भी जानते हैं, ओजोन सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को सोख कर पृथ्वी को भयंकर गर्मी से बचा लेती है। यही कारण है कि ओजोन हमारे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। अगर ओजोन नहीं होती तो निश्चित रूप से पृथ्वी पर चर्म रोग बहुत ही अधिक हो जाती। ठीक है, चवालीस नंबर में देखिएगा, बेकिंग सोडा है तो सोडियम बाइकार्बोनेट। बेकिंग सोडा जिसको हम लोग खाने वाला सोडा भी कहते हैं, उसका रासायनिक नाम क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट, यानी N A H C O three. इसका फॉर्मूला क्या होता है? N A H C O three, N A H C O.
three, N H C O three, ये बेकिंग सोडा का फॉर्मूला होता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं धावन सोडा है, ये सोडियम कार्बोनेट यानी सोडियम कार्बोनेट ये होता है N A two C O three, N A two C O three, ये सोडियम कार्बोनेट होता है और इसको हम लोग धोने वाला सोडा कहते हैं यानी धावन सोडा कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, साधारण तरह द्रव तल, द्रव ऊंचे तल से नीचे तल की ओर प्रभावित होती है। निम्न में कौन सा द्रव गिलास में रखने पर ऊपर की ओर चढ़ जाता है? तो इसका सही आंसर होगा द्रव हीलियम। बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि ग्लास में यदि द्रव हीलियम को रखा जाए तो ये धीरे धीरे ऊपर की ओर चढ़ जाएगी, ठीक है। सैंतालीस नंबर में देखिएगा, कौन सा तत्व सभी रंगीन यौगिक बनाता है? तो इसका सही आंसर होगा क्रोमियम। कौन सा तत्व सभी रंगीन यौगिक बनाने का काम करता है? तो इसका सही आंसर होगा क्रोमियम सी आर, ठीक है। अड़तालीस नंबर में देखिएगा, अड़तालीस नंबर कह रहा है प्लास्टिक है। प्लास्टिक क्या है? तो प्लास्टिक एक बहुलक है। प्लास्टिक क्या है? एक बहुलक है, ठीक है। उनचास नंबर का सवाल देखिएगा, उनचास नंबर कह रहा है सबसे हल्का तत्व कौन सा है? तो सबसे हल्का तत्व कौन सा है? हाइड्रोजन। सबसे हल्का तत्व कौन सा है? हाइड्रोजन। और पचास नंबर में देखिएगा, पचास नंबर का सवाल है सोना किसमें घुल जाता है? तो सोना अम्लराज में घुल जाता है। और अम्लराज क्या होता है? जिसमें एक भाग एच एन ओ थ्री, एक भाग H N O three plus तीन भाग एच सी एल। देखिए प्राय लोग कंफ्यूज कर जाता है, इसमें तीन भाग एच एन ओ थ्री बोल देता है जो बिल्कुल गलत है। तो सोना में, सोना किसमें घुलता है? एक भाग एच एन ओ थ्री और तीन भाग एच सी एल, यानी तीन भाग एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और एक भाग नाइट्रिक एसिड जो होता है उसके घुल, इसके मिश्रण को, इसके घोल को हम लोग क्या कहते हैं? इस अम्लराज कहते हैं, एक्वारेजिया कहते हैं। और इसी एक्वारेजिया में सोना आसानी से घुल जाता है। तो अम्लराज किसको कहते हैं? एक भाग एच एन ओ थ्री और तीन भाग एच सी एल, इसका जो मिश्रण होता है इसको हम लोग अम्लराज कहते हैं या फिर इसको हम लोग एक्वारेजिया कहते हैं। क्या कहते हैं? एक्वारेजिया, एक्वारेजिया, एक्वारेजिया ये जो है अम्लराज है और ये सोना को घुला लेता है, यानी कि सोना को अपने में घुला लेता है। तो आपको क्वेश्चन पूछा जाता है सोना किसमें घुल जाता है, तो सही आंसर होगा अम्लराज में, एक्वारेजिया में, या एक भाग एच एन ओ थ्री और तीन भाग एच सी एल में घुल जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार आज हम लोग यहाँ पर 50 क्वेश्चन देखे chemistry का, और ये chemistry के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ये इसको हम लोग बोल सकते हैं F Q, frequently asked question, F A Q, यानी कि हमेशा पूछा जाने वाला प्रश्नों का 50 प्रश्नों का संग्रह आज हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से यहाँ दिए। ठीक है, आप लगातार हमारे वीडियो में बने रहिएगा। मैं साइंस, आर्ट्स और जितने भी सब्जेक्ट्स हैं सभी का एमसीक्यू आप लोगों के समक्ष में प्रस्तुत करता हूं और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्नों का कलेक्शन मैं आप लोगों को वीडियो के माध्यम से वीडियो के माध्यम से पहुंचाता हूं। अवश्य हमारे वीडियो को आप देखिए। अगर हमारे चैनल में आप नहीं हैं तो क्या कीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, तो निश्चित रूप से आपको हमारा प्रत्येक वीडियो आप तक आसानी से आसानी से पहुंच जाएगा। ठीक है, तो बस आज इतना ही, धन्यवाद।